नमस्कार, आइए इस हाथ पर प्रकाश डाल लेते हैं। उससे पहले देंगे हम आपको एक ज़रूरी सूचना। जो लोग हस्तरेखा सीखना चाहते हैं उनके लिए एक नया चैनल शुरू किया गया है। चैनल का नाम है सरस्वती palmistry. चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसे सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर सकते हैं। ये 27 वर्षीय महिला है मेरे हमारे सामने जिनका ये हाथ है। इनके बारे में हम चर्चा करेंगे बुद्धि क्षेत्र से उठने वाली उंगली यानी बुध की उंगली के बारे में। शास्त्र कहता है जब बुध क्षेत्र से उठने वाली उंगली सूर्य के प्रथम पर्व तक पहुंच जाती है तो इसके गुणों में वृद्धि हो जाती है। व्यक्ति साज सज्जा में इंटरेस्ट रखता है, कलात्मक रवैये वाला हो जाता है, अच्छी भाषण शक्ति होती है, साथ ही साथ निर्णय क्षमता भी इनकी बेहतर होती है। लेकिन जब बुध क्षेत्र की उंगली पर इस प्रकार की लाइंस देखी जाती हैं तो ये जीवन में अपनी बुद्धि के बल पर अपने नुकसान के इंडिकेशंस भी होते हैं। यानी आप जीवन में जब भी कोई बड़े फैसले लें उसका थोड़ा सा ध्यान से निर्णय लें, किसी बड़े की सलाह के अंदर जाकर निर्णय लें तो आपको ज़्यादा बेहतर रहेगा। वैसे स्वयं भी आप इतने समझदार हैं कि आप अपनी जो बुद्धि है उसका ठीक प्रकार से इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसे लोगों के स्वभाव में थोड़ा सा भोलापन देखा गया है जिसका अन्य व्यक्ति विशेष किसी प्रकार से फ़ायदा भी उठा सकता है। सूर्य क्षेत्र पर बहुत आराम से देखिए कितना बड़ा एक मोटा कट यहाँ लगा हुआ दिखाई दिया है। इसको कहते हैं हम प्रसिद्धि में दाग। आपके द्वारा किए गए किसी कर्म के कारण आपकी प्रसिद्धि में, आपके मान सम्मान में दाग लग सकता है। अपने आप पर संयम रखिएगा और आप जो कर्म करने जा रहे हैं उस पर भी आप अपनी निर्णय क्षमता को स्ट्रांग रखिएगा। ये स्थिति घर परिवार के लोगों से वैचारिक मतभेद भी दर्शाती है। यहाँ देखिए, कभी-कभी ऐसे लोगों को घर परिवार के लोगों से सहयोग में कमी हो जाती है या कहिए पिता पक्ष से वैचारिक मतभेदता की स्थिति रहती है। सरकारी कार्यक्रमों से, कार्यकलापों से इन लोगों को फायदा नहीं मिल पाता है। ये आई आपकी शनि की उंगली अपने आप में लंबी खड़ी हुई, लेकिन इस पर टर्न भी है और देखिए यहाँ पर भी इस प्रकार के ये जो लाइंस हैं वो लगातार है। शनि की उंगली कर्म के लिए और पैसे के लिए जानी जाती है। कर्म की स्थिति ठीक है, टर्न ऊपर ऊपर से अधिक है तो ये व्यक्ति को इन फ्यूचर नसों से संबंधित रोग, स्नायु रोग, वात के रोग, जॉइंट्स के रोग देगा। साथ ही साथ आपके किसी बड़े आर्थिक नुकसान के संकेत भी ये देता है, यानी आपका कहीं पैसा लग सकता है जो आपका पैसा वापस वहाँ से नहीं आएगा, यानी आपका पैसा फंस जाएगा। बृहस्पति की उंगली को लिए कहा गया स्त्री के लिए बृहस्पति पति कारक हैं और आपकी बृहस्पति की उंगली पर भी देखिए जब इस प्रकार से कट दिखाई दे और उंगली का झुकाव बहुत अधिक बृहस्पति की तरफ शनि की तरफ हो जाए तो व्यक्ति के मन में धन को लेकर लालसा बढ़ जाती है। व्यक्ति किसी न किसी प्रकार से जीवन में ये चाहता है कि मैं धन अर्जन करूं, मेरे पास खूब सारा धन हो और धन आजीवन मेरे पास बना रहे। लेकिन जब बृहस्पति की उंगली इस प्रकार से टर्न कर जाती है तो मैंने इसको वैवाहिक जीवन के लिए एक अच्छा स्वरूप नहीं माना है। मैंने बहुत हाथों में ऐसा देखा है, उन लेडी या उन जेंट्स को इस प्रकार की प्रॉब्लम्स होती हैं। बुध क्षेत्र पर जब इस प्रकार का बन जाए जाल, ये देखिए कितनी सारी रेखाएं यहाँ बुध क्षेत्र से निकली हुई हैं और इनको इस प्रकार से ये रेखाएं काट रही हैं, एक जाल बना रही हैं। बुद्धि का सही समय पर इस्तेमाल करना अपने आप में अच्छी बात है, लेकिन जब बुद्धि कुबुद्धि में बदल जाए, व्यक्ति अपने स्वार्थ के बारे में सोचने लगे, स्वयं के बारे में सोचने लगे, साथ ही साथ हर समय उसकी बुद्धि किसी न किसी तौर पर चल, चलती रहे चलती रहे, तो ये एक प्रॉब्लमेटिक स्थिति है। जब रेखाएं आपकी सीधी जा रही हैं तो अच्छे इंडिकेशन है, लेकिन जब रेखाओं को रेखाएं काट देती हैं ना, तो व्यक्ति क्या करता है, अपनी ही बुद्धि, अपनी ही डिसीजंस के द्वारा अपना नुकसान भी कर लेता है। ये सूर्य क्षेत्र से उठने वाली एकमात्र सरल रेखा, रेखा अच्छी है, लेकिन यहाँ भी देखिए, यहाँ से जितनी भी रेखाएं निकली हैं ये सब सूर्य क्षेत्र को छू रही है। बुद्धि के क्षेत्र से सूर्य में, यानी व्यक्ति अपनी तन मन धन सब कुछ लगा देता है अपने जीवन में, अपने आप को अग्रसर रखने के लिए, अपने आप को लोगों के बीच बनाए रखने के लिए। तो वैसी इंडिकेशन है। बाकी सूर्य की उंगली मुझे आपकी ज़्यादा बेहतर नहीं दिखाई दी। एक अब देखिए, एक रेखा जो यहाँ से निकली है बृहस्पति क्षेत्र की तरफ इशारा देती है, शनि क्षेत्र पर खड़ी हुई हैं ये रेखाएं, बृहस्पति के क्षेत्र से भी आती हुई रेखाएं हैं, यानी ज्ञान के क्षेत्र से, और शनि क्षेत्र कहलाता है कर्म क्षेत्र, पैसे का क्षेत्र। ज्ञान से, अपने सम्मान से, बुद्धि से, किसी भी तरीके से काम करके व्यक्ति अपने कर्म को सीधा कर ही लेता है, यानी कि लगा ही रहता है कि भाई हाँ, मुझको लाइफ में, जीवन में किसी ना किसी रूप में लगा ही रहना है, कर्म करते जाना है, काम करते जाना है, चाहे उसके लिए मुझे कितनी भी मेहनत करनी पड़े और कुछ भी है। जब रेखाएं इस प्रकार से खड़ी हुई दिखाई देती हैं तो ये एक अच्छा इंडिकेशन होता है जीवन में पैसे की स्थिति को किसी न किसी इस प्रकार के साधन से बनाए रखने का। बृहस्पति क्षेत्र थोड़ा सा दबा हुआ है और उस पर इस प्रकार की ये जो रेखाएं हैं, ये देखिए, जब ये रेखाएं इस प्रकार की दिखाई देती हैं तो जीवन में व्यक्ति को मकान का सुख मिलता है, स्वयं के बल पर भी व्यक्ति मकान बना लेता है। लेकिन बृहस्पति क्षेत्र जब इस प्रकार से पिचका हुआ हो, कुछ उंगली भी ठीक ना हो, तो उसके बारे में मैंने आपको बताया था कि ये पति से संबंधित समस्या देता है। साथ ही साथ आपकी ये hriday rekha भी काफ़ी बलवती है, hriday rekha पर काफ़ी सारे कट दिखाई दे रहे हैं और बलवती hriday rekha. और यहाँ देखिए मंगल क्षेत्र से निकलने वाली रेखाएं भी आपके hriday rekha को छू रही हैं। इंडिकेशन दिखता है। देखिए, शादी होना एक अलग बात है, शादी का सुख मिलना एक अलग बात है। तो शादी के योग तो यहाँ दिखते हैं, लेकिन ब्यूटी ऑफ मैरिज में प्रॉब्लम है। आपकी शादी किसी से भी हो, आपको ईश्वर ने इस प्रकार की स्थितियों के साथ भेजा है कि शादी किसी से भी हो, लेकिन आपके वैचारिक मतभेद रहेंगे। साथ ही साथ मुझको यहाँ प्रेम विवाह के संकेत भी अच्छे खासे दिखाई दिए हैं। जून 2020 से लेकर फरवरी 2023 के बीच में आपका निश्चित विवाह संपन्न हो जाएगा, इसमें भी कोई संदेह नहीं है। अब देखिए कुछ रेखाएं, जब मैं इतनी सारी रेखाएं यहाँ से देखता हूँ, एक रेखा ये गई है, एक ये गई है, एक ये गई है, ये देखिए रेखाएं जब सब shani parvat, भाग्य क्षेत्र, सूर्य क्षेत्र की तरफ उठती दिखाई देती हैं तो ये अच्छे इंडिकेशन होते हैं। यानी व्यक्ति को जीवन में कर्म से पैसा मिलेगा, कर्म से सम्मान मिलेगा। लेकिन जब ये ही रेखाएं hriday rekha को काटनी शुरू कर देती हैं ना, तो मन में किसी न किसी प्रकार का द्वंद्व, किसी न किसी प्रकार की दुविधाएं, चिंतन, आत्मचिंतन, मानसिक परेशानियां, ये सब लगातार चलती रहती हैं, जो कि डिस्टरबेंस इन लाइफ दिखा रही है। अब आप देखेंगे यहाँ तक का कवच देखिए, यहीं से ही तो निकली है आपकी मस्तिष्क रेखा, यहीं से निकली है आपकी आयु रेखा। जब इतनी ज़्यादा मोटी रस्सी की तरह आयु रेखा और मस्तिष्क रेखा मिल जाए और उसके बाद ये दो भागों में डिवाइड हो जाए, ये देखिए ये मस्तिष्क रेखा आपकी काफ़ी बलवती है और इसको यहाँ चंद्र क्षेत्र से रेखा भी आकर छू रही है और ये रेखा यहाँ इसको काट भी रही है। मस्तिष्क रेखा जब इतनी ज़्यादा बलवती हो शुरुआत में, यानी जीवन पर्यंत व्यक्ति किसी न किसी झंझट में, परेशानी में, टेंशन्स में, बीमारी में घिरा ही रहता। और ये भी देखिए कम से कम कम से कम जीवन के 40 वर्ष तक भी इस हाथ की जो मस्तिष्क रेखा है ये किसी न किसी प्रकार की उधेड़बुन परेशानी में जूझती रहेगी। आपकी आयु रेखा को भी देखिए, आप यहाँ तक भी आप आयु रेखा को जीवन के 50-55 वर्ष तक आप देखिएगा खूब अच्छा खासा संघर्ष दिखाई देता है। इतनी ज़्यादा रस्सी नुमा और मोटी hriday rekha, ये देखिए, या मस्तिष्क रेखा या आयु रेखा जब होती है तो व्यक्ति का जो जीवन है बड़ा संघर्षरत गुजरता है। उसे कभी स्वास्थ्य से, तो कभी काम से, तो कभी पैसे से, तो कभी वैवाहिक जीवन से, कभी संतान से, इस प्रकार की परिस्थितियों में उलझाए रखता है। ये एक ज़्यादा अच्छे इंडिकेशन नहीं है। हाँ, आयु के अच्छे संकेत यहाँ बनते हैं कि आराम से 75 वर्ष तक की भी आयु आपके हाथ में यहाँ बनी हुई है, ये देखिएगा। लेकिन स्थितियाँ ज़्यादा अच्छी नहीं दिखी हैं। अब आई है Bhagya rekha, ये देखिए यहाँ से एक रेखा निकली चंद्र क्षेत्र के बिल्कुल निचले हिस्से से, यानी भाग्योदय में कहीं घर के दूर का संकेत है, कहीं दूर जाकर भी है। और ये देखिए एक अन्य रेखा जो आपको सपोर्ट कर रही है, कुछ रेखाएं आपको यहाँ से भी सपोर्ट कर रही हैं, ये रही। जब इस प्रकार की सपोर्टिव रेखाएं Bhagya rekha को सपोर्ट करें तो जीवन के पैंतीसवें वर्ष तक तो स्थिति लगातार ऐसी बनी हुई है कि व्यक्ति को किसी ना किसी प्रकार से भाग्य का सपोर्ट है। लेकिन बाद में भी देखिए आप, एक रेखा ये गई, एक रेखा ये गई है, एक रेखा ये गई है। इसको कहते हैं जीवन पर्यंत पचपन साठ वर्ष तक भी व्यक्ति को मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम या किसी न किसी माध्यम से पैसे का सपोर्ट कि मैं स्वयं भी कमा रही हूँ, मुझे अन्य लोगों से भी सपोर्ट है, चाहे वो पति से सपोर्ट हो अच्छा खासा, चाहे घर वालों से सपोर्ट हो, यानी धन के आवागमन इस हाथ के अंदर लगातार है। अगर जीवन में जद्दोजहद है तो ये एक बहुत अच्छी इंडिकेशन है कि भाई जीवन के अस्सी फीसदी जद्दोजहद तो पैसे से ख़त्म हो जाते हैं, और वो इंडिकेशन मुझे यहाँ दिखाई दिए हैं। लेकिन जब रेखाएं इस प्रकार से क्रॉस करने लगती हैं तो भले ही सपोर्ट मिल रहा है, भाग्य आगे चल रहा है, लेकिन अंतर्द्वंद भी लगातार आपके जीवन में किसी न किसी रूप में चलता ही रहता है। ये देखिए, ये इतनी सारी रेखाएं, कोई कुछ लोग इनको कहेंगे कि ये व्यवसायिक रेखा है, लेकिन ये कंप्लीट व्यवसायिक रेखा नहीं है। इनको मैं एक चिंता की लकीर है, क्योंकि जितनी रेखाएं बन रही हैं उतनी रेखाएं वो आपस में कट भी रही हैं। ये देखिए, तो ये एक अच्छी रेखाओं के ज़्यादा इंडिकेशन नहीं है, ये मानसिक तनाव के इंडिकेशंस मुझको यहाँ ज़्यादा दिखाई दिए हैं। हेल्थ के इंडिकेशन आपने पूछा हेल्थ, तो प्रॉब्लम मुझको हेल्थ में दिखती है, मानसिक तनाव की स्थिति दिखती है, बीपी की प्रॉब्लम दिखेगी आपको। हो सकता है किसी मेंटल जो साइकाट्रिस्ट होते हैं या मेंटल मानसिक रोग विशेषज्ञ होते हैं उनसे भी सलाह लेनी पड़ सकती है। करियर के बारे में पूछेंगे तो देखिए, व्यवसायिक रेखा तो इतनी मजबूत आपके हाथ में नहीं दिखती है, लेकिन हाँ जॉब वाइज बेहतर हाथ है ये, किसी न किसी माध्यम से आपको पैसा मिलता रहेगा। और जून बीस से फरवरी तेईस आपके करियर के लिए भी अच्छा समय है। फाइनेंस आपके जीवन में चलता रहेगा, सहयोग से भी चलता रहेगा, अपने बल पर भी। एजुकेशनली देखिए तो अगर आप चाहें तो वर्तमान में भी कोई अच्छी शिक्षा ज्वाइन कर सकती हैं, क्योंकि आपको अभी तीन वर्ष और हैं ऐसे जिसमें आप कोई शिक्षा ज्वाइन करके उस शिक्षा से फ़ायदा उठा सकते हैं। फैमिली रिलेशनशिप के बारे में मैंने आपको बता दिया, ज़्यादा बेहतर नहीं है। कुटुंब वालों से आपको कोई बहुत बड़ा सहयोग नहीं मिल पाएगा, खास तौर पे जहाँ तक आपको लगता है एक दो पर्सन ही आपके फेवर में ज़्यादा रहेंगे, बाकी सबसे रिलेशन आपका एक नॉर्मल रिलेशन होगा। अंगूठे के बारे में थोड़ा बात करें, देखो पहले तो संतति क्षेत्र पे बात करूंगा। संतति क्षेत्र आपके हाथ में कोई इतनी विशेष रेखा नहीं दिखती जो कि ये कह सकें कि इस व्यक्ति को संतान की प्राप्ति हो जाएगी। आसान नहीं है आपको जीवन में संतान की प्राप्ति होना। साथ ही साथ जब अंगूठा इस प्रकार का निकल के ज़्यादा टर्न ले ले तो व्यक्ति की इच्छा शक्ति को प्रबल करता है, इच्छा शक्ति को बढ़ाता है कि भाई मेरे जीवन में बहुत सारी इच्छाएं उसके समय, मन में समय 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 पर उठती रहती हैं, आती रहती हैं। तो हाथ पर्वतों के बारे में बात करें, पर्वत सम है।
सम पर्वत किसी न किसी प्रकार से व्यक्ति को पूर्णता देता है, उससे संबंधित कमी नहीं आने देता। लेकिन हाथ की बाकी मुख, मेन मुख्य रेखाएं देखिए ना आपकी, मस्तिष्क रेखा, आयु रेखा और हृदय रेखा, ये तीनों रेखाएं अपने आप में इतनी ज़्यादा जद्दोजहद और आपके पूरे हाथ में रेखाओं का जाल सा बिखरा हुआ, यानी व्यक्ति के जीवन में काफ़ी संघर्ष है। अब इन सब चीज़ों से बचाने के लिए मैं आपको कुछ रेमेडी बता रहा हूँ। देखिए, सबसे पहले तो बहुत ज़रूरी है आपको इस वाली फिंगर में पन्ना पहनना। देखिए, आपका लगन शुक्र का लगन है, शुक्र के लगन में बृहस्पति को शत्रु कहा गया है। दशा भी आपको बृहस्पति की चल रही है। मुझे नहीं लगता कि आपको यहाँ पर पुखराज पहनना चाहिए या गोल्ड पहनना चाहिए। अगर आपको यहाँ पर कुछ पहनना है तो आप फायर ओपल पहनिए, डबल फायर ओपल पहनिए, शुक्र के लिए होता है, वो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। और इस वाली फिंगर में आप पन्ना भी धारण कर सकते हैं। ये दोनों चांदी में पहने जाएंगे, आप चाहें तो इन्हें हमसे संपर्क करके प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ रोजाना की पूजा में देवी कवच का पाठ करो। दुर्गा सप्तशती में से देवी का कवच होता है, उस देवी कवच के पूरे कवच का रोजाना पाठ करो। उसमें छप्पन श्लोक हैं, उनकी हिंदी या संस्कृत आप पढ़ सकती हैं। साथ ही साथ गुरु बृहस्पति की पूजा किया करो। गुरुवार के दिन केले के वृक्ष की पूजा करो, उनको गुड़, चने, बेसन, बेसन के लड्डू, इनका भोग लगाकर पूजन किया करो। गुरुदेव की बृहस्पतिवार की कृत कथा, व्रत और आरती इनको किया करो, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आप बृहस्पति के व्रत भी रख सकती हैं, ग्यारह या इक्कीस व्रत रख के उद्यापन कीजिए। इस प्रकार की स्थिति भी आपके लिए बेहतर रहेगी। आशा करता हूँ आपकी सभी रेखाएं पर्वतों के बारे में मैंने आपको जानकारी दी होगी। नमस्कार।